हेलो शिक्षा SuccessCDs Education से आज हम हिंदी व्याकरण से आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं। आज का जो हमारा विषय है वो कक्षा दसवीं में जो आपका लेखन कौशल आता है हिंदी में, उसमें जो आपको पत्र लिखने के लिए कहा जाता है उस पर आधारित है। और आपको हम बता दें कि कक्षा दसवीं में जो आपको लेटर सेशन आता है, जो पत्र लिखने के लिए आते हैं, वो केवल औपचारिक पत्र होते हैं। इसका अर्थ ये हुआ कि कक्षा दसवीं की परीक्षा की अगर आप प्रेपरेशन कर रहे हैं, अगर कक्षा दसवीं के आप एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो जो आपके लेखन कौशल में जो आपका पत्र का सेशन है उसमें आपको केवल फॉर्मल लेटर्स यानी औपचारिक पत्र पर ही ध्यान देना है। तो इस वीडियो में हम जो है पत्र किसे कहते हैं, पत्र को लिखते हुए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, पत्रों की आवश्यकता क्यों पड़ती है और जब हम पत्र लिखते हैं तो हमें पत्र लेखन जो सीखना है वो क्यों आवश्यक है, क्योंकि जब हम किसी बात को दूसरे तक पहुंचाना चाहते हैं तो हम हैं तो हम किसी भी तरह से पहुंचा सकते हैं, लेकिन पत्र का जो एक Format है वो होता है और हमें वो सीखना क्यों आवश्यक है, हम इस पर भी चर्चा करेंगे। पत्र कितने प्रकार के होते हैं उनके बारे में भी हम संक्षेप में जानेंगे, लेकिन जो ये वीडियो है औपचारिक पत्र पर उसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे कि औपचारिक पत्र किसे कहते हैं, औपचारिक पत्र कितने प्रकार के होते हैं और जो औपचारिक पत्र के प्रकार हैं उनको किस किस तरह से लिखा जाता है, यानी उनके Format किस किस तरह से रखे जाते हैं, आप किस तरह से जो है उन पत्रों को लिखेंगे और उनको लिखते हुए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, हम इस पर भी चर्चा करेंगे। और औपचारिक पत्रों के जो प्रकार हैं उनको आप अच्छे प्रकार से लिख पाएं, इसको हम उदाहरणों की सहायता से जानेंगे ताकि आपको और भी अच्छे से क्लियर हो सके। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की वीडियो को और सबसे पहले हम जानेंगे पत्र लेखन यानी पत्र लेखन किसे कहते हैं। पत्र लेखन के माध्यम से हम अपने भावों और विचारों को व्यक्त कर सकते हैं। पत्रों के माध्यम से एक व्यक्ति अपनी बातों को लिखकर दूसरों तक पहुंचा सकता है। जिन बातों को लोग कहने से हिचकिचाते हैं उन बातों को पत्रों के माध्यम से आसानी से समझाया या कहा जा सकता है। अब यहाँ पर देखिए ये क्लियर हो गया है कि पत्र लेखन क्या है, यानी जो बातें आप किसी को बोलकर नहीं समझा सकते हैं या आपको बोलने में किसी को शर्म आती है या फिर आपको डर लगता है कोई बात कहने से, वो सारी बातें आप लिख कर जो है किसी व्यक्ति के समक्ष रख सकते हैं, उसी को जो है पत्र लेखन कहते हैं। अब बात आती है कि पत्र की आवश्यकता क्यों है और पत्र लेखन सीखने की हमें क्यों आवश्यकता पड़ती है। दूर रहने वाले अपने संबंधियों और मित्रों की कुशलता जानने के लिए और अपनी कुशलता का समाचार देने के लिए पत्र लिखे जाते हैं। तो आवश्यकता यहाँ पर क्लियर है कि क्या आवश्यकता है पत्रों की, कि जो हमारे संबंधी हैं, जो हमारे मित्रगण हैं या जो हमारे रिश्तेदार हैं, हमसे बहुत दूर हैं, उनको अपनी कुशलता का समाचार यानी हम लोग सही सलामत हैं, हम अच्छे हैं, ये बताने के लिए या फिर उनसे पूछने के लिए कि वो कैसे हैं, क्या कर रहे हैं, इस तरह की बातों का आदान प्रदान करने के लिए जो है पत्र लिखे जाते हैं, पत्रों की आवश्यकता पड़ती है।
अब यहाँ पर प्रश्न क्या उठता है कि फिर भी जो पत्र लेखन है उसको सीखने की आवश्यकता क्यों पड़ती है? क्योंकि जो ये बातें हैं वो तो हम किसी तरह से भी एक सिंपल वे में पूछ सकते हैं या लिख सकते हैं, लेकिन पत्र लेखन जो सीखना है वो क्यों आवश्यक है हमारे लिए? तो पत्र लिखना महत्वपूर्ण ही नहीं, अत्यंत आवश्यक भी है। फोन आदि पर बातचीत अस्थायी होती है, इसके विपरीत लिखित दस्तावेज स्थायी रूप लेता है। उदाहरण, जब आप विद्यालय नहीं जा पाते तब अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र लिखना पड़ता है। अब यहाँ पर देखिए पत्र लेखन सीखना हमें क्यों आवश्यक है, क्योंकि जो पत्र होता है वो महत्वपूर्ण ही नहीं, बहुत आवश्यक भी होता है कुछ कारणों से। जैसे फोन पर जो है जब आप बात करते हैं वो अस्थायी होती है, यानी उसका रिकॉर्ड नहीं होता है, आप किसी को जो है बाद में प्रूफ नहीं दे सकते हैं कि आपने ये बात उसे कही थी। लेकिन जो लिखित दस्तावेज होते हैं, यानी जो आप लिखकर किसी को पत्र के द्वारा देते हैं, वो एक प्रूफ हो जाता है कि आप एक अपने पास प्रूफ रख सकते हैं कि मैंने ये बात आपको बताई थी और इसका मेरे पास प्रूफ है। तो ये जो है हम एक उदाहरण से ले सकते हैं। जैसे जब आप विद्यालय नहीं जा पाते हैं, जब आप स्कूल में किसी कारण से एब्सेंट हो जाते हैं, तो आप जैसे अपने मित्र को कहते हैं कि आप स्कूल में जाकर टीचर से कह दीजिएगा कि मैं बीमार हूँ या फिर मेरे घर में ज़रूरी कार्य है जिसकी वजह से मैं विद्यालय नहीं आ पाया। लेकिन अगर आपका दोस्त जो है भूल जाता है तो आपके पास कोई प्रूफ नहीं होता है कि आप जो है टीचर्स को बता सकें कि मैंने अपने दोस्त को कहा था कि वो आपको बता दे। लेकिन अगर आपने जो है कोई पत्र लिख कर दिया है, कोई प्रार्थना पत्र जो है अपने दोस्त को दिया है, तो वो दोस्त जो है जब उस प्रार्थना पत्र को टीचर्स तक देगा तो टीचर्स भी जो है उस पर बिलीव करेंगे और आपके पास भी प्रूफ होगा कि आपने जो है एक लिखित दस्तावेज दिया था जिसमें आपने अपनी कंडीशन कही थी कि आप क्यों विद्यालय नहीं आ पा रहे हैं। तो जब आप इस तरह से कुछ ऑफिशियल कामों के लिए पत्र लिखते हैं तो उसका एक Format होता है जिसको सीखना आवश्यक होता है। तो इस तरह से जो है आवश्यक है हमें पत्र लेखन सीखना। तो अब हम बात करते हैं पत्रों के प्रकार की कि पत्र कितने प्रकार के होते हैं। अब मुख्य रूप से जो पत्र हैं वो निम्नलिखित दो प्रकार से कहे जाते हैं, यानी उनको दो वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। वो वर्ग है औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र, यानी ऑफिशियल और अनऑफिशियल पत्र। तो इस तरह से जो है पत्रों को दो तरह से बांटा जा सकता है और जो बाकी पत्रों के प्रकार है वो इन्हीं दो पत्रों के अंतर्गत आ जाते हैं। तो हम अब आगे औपचारिक और अनौपचारिक पत्रों के बारे में संक्षेप में जान लेते हैं कि औपचारिक और अनौपचारिक पत्र किन्हें कहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अनौपचारिक पत्रों के बारे में। अनौपचारिक पत्र उन लोगों को लिखा जाता है जिससे हमारा व्यक्तिगत संबंध रहता है। अनौपचारिक पत्र अपने परिवार को जैसे माता-पिता, भाई-बहन, सगे संबंधियों और मित्रों को उनका हाल-चाल पूछने, निमंत्रण देने और सूचना आदि देने के लिए लिखे जाते हैं। इन पत्रों में भाषा के प्रयोग में थोड़ी ढील दी जा सकती है।
इन पत्रों में शब्दों की संख्या असीमित हो सकती है क्योंकि इन पत्रों में इधर-उधर की बातों का भी समावेश होता है। तो यहाँ पर देखिए अनौपचारिक पत्रों के बारे में कितनी सारी चीजें क्लियर हो गई है और इसमें बहुत सारी चीजें होती है जो हम कोई भी चीज, जैसे उनका हाल चाल पूछ रहे हैं, उनको किसी चीज के लिए निमंत्रण दे रहे हैं, जैसे विवाह के लिए निमंत्रण हो गया, जन्मदिन पर आने के लिए निमंत्रण हो गया, इसी तरह से जो बहुत सारी चीजें हैं जो हम अपने व्यक्तिगत जो संबंध रखते हैं हम जिनसे जिनसे हमारा पर्सनल रिलेशन होता है, उनको जो लेटर्स लिखे जाते हैं उन्हें अनौपचारिक पत्र कहते हैं। और जो ये पत्र होते हैं उनमें जो शब्दों की सीमा है वो बहुत ज़्यादा हो सकती है क्योंकि उसमें इधर-उधर की बातें भी हो सकती है। जैसे, जैसे हम उनका हालचाल पूछ रहे हैं, उनसे इधर-उधर की बातें भी जो है हम उस पत्र में लिख सकते हैं। यानी अनौपचारिक पत्र जो है, औपचारिक पत्र जो है वो कितना भी लंबा हो सकता है। अब हम बात करते हैं औपचारिक पत्र की। जो औपचारिक पत्र होते हैं यानी जो ऑफिशियल लेटर्स होते हैं उन्हें किसे लिखा जाता है जिनसे हमारा कोई निजी संबंध नहीं होता है, यानी व्यवसाय से संबंधी प्रधानाचार्य को लिखे गए प्रार्थना पत्र, आवेदन पत्र, सरकारी विभागों को लिखे गए पत्र, संपादक के नाम पत्र आदि औपचारिक पत्र कहे जाते हैं। सिंपल सी बात है, जो हमारे पर्सनल लेटर्स हैं उनको कहा जाएगा अनौपचारिक पत्र और जितने भी ऑफिशियल लेटर्स होते हैं उनको कहा जाएगा औपचारिक पत्र। इसमें संक्षिप्तता अर्थात कम शब्दों में केवल काम की बात करना, स्पष्टता अर्थात पत्र प्राप्त करने वाले को बात आसानी से समझ आ जाए ऐसी भाषा का प्रयोग तथा संवतः पूर्णता अर्थात पूरी बात एक ही पत्र में कहने की अपेक्षा की जाती है। अब यहाँ पर जो है औपचारिक जो पत्र है उसमें क्या-क्या होता है, उसमें एक तो संक्षिप्तता होती है, यानी जैसे अनौपचारिक पत्र में जो बहुत सारे शब्दों का समावेश था, यानी इधर-उधर की बातें लिखी समावेश था, यानी इधर-उधर की बातें लिखी जाती थी, लेकिन जो ऑफिशियल लेटर्स होते हैं, औपचारिक पत्र होते हैं, उसमें कम शब्दों का प्रयोग किया जाता है और स्पष्टता होती है उसमें, यानी जो बात है जो आप कहना चाहते हैं वो पढ़ने वाले को आसानी से समझ आ जानी चाहिए, ऐसी भाषा का जो है औपचारिक पत्र में प्रयोग किया जाता है। और जो अनौपचारिक पत्र है उसमें जो है पूरी बात को जो है लिखने में बहुत टाइम लग सकता है, यानी बहुत सारी बातें आप उसमें इधर-उधर की लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ ऑफिशियल लेटर जो है, जो औपचारिक पत्र है, उसमें जो पूरी बात आप कहना चाहते हैं वो एक ही पत्र में कहने की उम्मीद की जाती है, यानी एक तो उसमें शब्द कम होते हैं लेकिन उन कम शब्दों में ही आपको अपनी बात पूरी कहनी होती है। तो औपचारिक और अनौपचारिक पत्र में ये डिफरेंस है। अब हम बात करेंगे औपचारिक पत्र के प्रकारों में। इस वीडियो में जो है हम औपचारिक पत्रों पर ही डिस्कस कर रहे हैं। तो औपचारिक पत्र के कितने प्रकार हैं ये हम जान लेते हैं। जो औपचारिक पत्र है उनको तीन वर्गों में विभाजित किया जाता है, यानी जो औपचारिक पत्र हैं, जो ऑफिशियल लेटर्स हैं, उनको कर सकते हैं। तो पहला जो है वो है प्रार्थना पत्र। तो प्रार्थना पत्र किन्हें कहते हैं? जिन पत्रों में निवेदन अर्थात प्रार्थना की जाती है वे प्रार्थना पत्र कहलाते हैं। प्रार्थना पत्र में अवकाश, शिकायत, सुधार, आवेदन आदि के लिए लिखे गए पत्र आते हैं। ये पत्र स्कूल के प्रधानाचार्य से लेकर किसी सरकारी विभाग के अधिकारी को भी लिखे जा सकते हैं।
अब प्रार्थना पत्र, इसके आपको नाम से ही रिलेट हो रहा है कि जो प्रार्थना की जाती है, यानी किसी से आप किसी चीज़ की प्रार्थना कर रहे हैं या शिकायत कर रहे हैं, सुधार का कोई निवेदन करना चाह रहे हैं, किसी को आवेदन कर रहे हैं किसी चीज़ के लिए, वो जो है प्रार्थना पत्र के अंतर्गत आते हैं। और प्रार्थना पत्र जो है वो वैसे तो प्रधानाचार्य को लिखे जाते हैं, लेकिन आप जो है सरकारी अधिकारी को भी लिख सकते हैं। यानी जैसे आपको बिजली की शिकायत करनी है या पानी की शिकायत करनी है या अपने मोहल्ले में सफाई के रिगार्डिंग कोई शिकायत करनी है या प्रार्थना करनी है किसी अधिकारी से, तो वो भी जो है आपके प्रार्थना पत्र के अंतर्गत ही आते हैं आते हैं। अगला जो भाग है वो है आपका कार्यालयी पत्र। कार्यालयी जो पत्र हैं वो ऐसे पत्र हैं जो कार्यालयी कामकाज के लिए लिखे जाते हैं, वे कार्यालयी पत्र कहलाते हैं। यानी यहाँ पर भी आपको नाम से ही रिलेट हो रहा है कार्यालय, यानी जो कार्य के यानी ऑफिस के काम से जो पत्र लिखे जाते हैं उनको कार्यालयी पत्र कहते हैं। ये सरकारी ऑफिसरों या अधिकारियों, स्कूल या कॉलेज के प्रधानाचार्यों या प्रधानाध्यापकों को लिखे जाते हैं। इन पत्रों में डाक अधीक्षक, समाचार पत्र के संपादक, परिवहन विभाग, थाना प्रभारी, स्कूल प्रधानाचार्य आदि को लिखे गए पत्र आते हैं। अब यहाँ पर आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि जो प्रधानाचार्य को लिखे गए पत्र हैं वो तो प्रार्थना पत्र कहे गए हैं, तो कार्यालय जो पत्र हैं, जो ऑफिस के जो पत्र हैं वो भी तो प्रार्थना पत्र के रिगार्डिंग आ सकते हैं। लेकिन हम आपको यहाँ पर क्लियर कर देते हैं कि जो प्रार्थना पत्र है उनमें केवल वही पत्र आते हैं जिसमें आप किसी से कोई प्रार्थना कर रहे हैं, निवेदन कर रहे हैं, और जो प्रार्थना कर रहे हैं, निवेदन कर रहे हैं, और जो कार्यालय पत्र हैं यानी जो ऑफिस के लिए जो लेटर्स लिखे जाते हैं उसमें बाकी सभी जो पत्र हैं वो इंक्लूड किए जा सकते हैं। केवल प्रार्थना निवेदन वाले जो पत्र हैं, शिकायत वाले जो पत्र हैं वो प्रार्थना पत्र के अंतर्गत आएंगे। अगला जो भाग है वो है व्यावसायिक पत्र, यानी व्यवसाय में सामान खरीदने व बेचने अथवा रुपयों की लेन देन के लिए जो पत्र लिखे जाते हैं उन्हें व्यावसायिक पत्र कहते हैं। इन पत्रों में दुकानदार, प्रकाशक, व्यापारी, कंपनी आदि को लिखे गए पत्र आते हैं। यानी व्यावसायिक पत्र के नाम से भी आपको क्लियर है कि व्यवसाय से संबंधित यानी जो व्यापार से संबंधित जितने भी पत्र लिखे जाते हैं, लेटर्स लिखे जाते हैं, वो व्यावसायिक पत्र कहे जाते हैं। और इसमें क्या है, खरीदना बेचना, रुपए की लेन देन वाले जो बातें होती हैं वो इन पत्रों में मेंशन की जाती है। और जो ये पत्र है वो किसे लिखे जाते हैं, जैसे कोई दुकानदार हो गया, कोई प्रकाशक हो गया या व्यापारी हो गया या कोई कंपनी हो गई जिसको आप पैसों के लिए लेन देन के लिए सामान खरीदना चाहते हैं या उनको बेचना चाहते हैं, ये जो सारी चीजें आप लिखते हैं पत्रों में वो जो है व्यावसायिक पत्रों के अंतर्गत आते हैं। तो ये जो तीन लेटर्स हैं ये आपके औपचारिक पत्र के भाग हैं और इन पत्रों को लिखते हुए आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है ये हम डिस्कस कर लेते हैं कि औपचारिक पत्र यानी ऑफिशियल लेटर्स को लिखते हुए आपको कौन-कौन सी बातें माइंड में रखनी है।
औपचारिक पत्र नियमों में बंधे हुए होते हैं। पहली बात आपने ध्यान में रखनी है कि जो औपचारिक पत्र हैं वो नियमों से बंधे हुए होते हैं, क्योंकि जो हमने पहले ही डिस्कस किया है कि अनौपचारिक पत्र में कैसा होता है कि उसमें आप इधर-उधर की बातें लिख सकते हैं, वो लंबे चौड़े हो सकते हैं, लेकिन जो ऑफिशियल लेटर्स होते हैं उनमें आप ये सारी चीज़ें इंक्लूड नहीं कर सकते। वो किसी नियम के अनुसार बंधे हुए होते हैं, यानी उसमें कंडीशंस होती है कि आपको कम शब्द लिखने हैं, स्पष्ट लिखना है और उसमें जो है आपको इधर-उधर की बातें इंक्लूड नहीं करनी है। दूसरी बात आप ध्यान रखेंगे कि इन पत्र बातें जो इधर-उधर की बातें होती है वो इसमें इंक्लूड नहीं की जा सकती है, जैसे कुशल मंगल समाचार आदि, यानी आप किसी से उनका हालचाल नहीं पूछ सकते हैं इन पत्रों में, आप सीधे जो है डायरेक्ट इसमें कामकाज वाली बातें जो है वो इंक्लूड करते हैं। तीसरी बात आप ध्यान रखेंगे कि पत्र का आरंभ व अंत प्रभावशाली होना चाहिए, यानी जो ऑफिशियल लेटर्स होते हैं उसका जो प्रभाव है वो अंत और प्रारंभ में ही होता है। जब आप शुरू करते हैं लेटर्स को लिखना तो वहां पर भी जो है बहुत ही प्रभावशाली ढंग से आपको शुरू करना होता है और अंत में भी जो है आपको अच्छे से उसको कंक्लूड करना होता है। अगली बात आप ध्यान रखेंगे कि जो पत्र की भाषा है वो सरल हो, जो लेख है वो स्पष्ट और सुंदर होना चाहिए। अब जो भाषा है वो आप बहुत सरल रखते हैं इसमें, क्योंकि जब आप ऑफिशियली कोई काम जो है किसी को समझा रहे हैं तो अगर आप डिफ़िकल्ट वर्ड्स यूज़ करते हैं तो दूसरे को समझने में कठिनाई हो सकती है, इसलिए आपको इसमें सरल भाषा का ही प्रयोग करना होता है। और जो आप इसमें अक्षर लिख रहे हैं, जो आप इसमें लेख लिख रहे हैं, जो आप इसमें लेख लिख रहे हैं वो बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए, ताकि जो पढ़ने वाला है वो गलती ना करे और आप जो उसे कहना चाहते हैं वो आसानी से समझ सके। अगली बात आप ध्यान रखेंगे कि यदि आप कक्षा अथवा परीक्षा भवन में पत्र लिख रहे हैं तो कक्षा और परीक्षा भवन, यानी जो आप अपने पता लिखते हैं अपने पत्र में, उसके स्थान पर आप कक्षा या अपना परीक्षा भवन लिखेंगे। और जो आप नाम लिखते हैं उसके स्थान पर आप अपना नाम नहीं लिखेंगे बल्कि क ख ग या अ ब स ये लिखेंगे। ये आपने ध्यान रखना है कि अगर आप परीक्षा में बैठे हुए हैं और आपको पत्र लिखना है, अगर आपको प्रश्न पत्र में कोई भी चीज़ नहीं बताई गई है कि आपको अपना पता क्या दर्शाना है या आपको अपना नाम क्या दर्शाना है, तो आप जो है अपने पते के स्थान पर जो है परीक्षा भवन लिखेंगे और अपने नाम के स्थान पर क ख ग या अ ब स लिखेंगे। अगली बात आप ध्यान रखेंगे कि जो पत्र है वो पृष्ठ के बाईं ओर से हाशिए के साथ मिलाकर लिखें। इसका कहने का अर्थ ये है कि जो आपका पेज है कि जो आपका पेज है उसमें जो है आपके लेफ्ट हैंड साइड में जो है मार्जिन लाइंस लगी होती है, आपको उसके साथ साथ जो है अपने पत्र को लिखना है, यानी आपको राइट हैंड साइड में कोई भी चीज़ जो है वो मेंशन अलग से नहीं करनी है। आप जो भी चीज़ें मेंशन करेंगे वो आपने अपने लेफ्ट हैंड साइड में ही लिखनी है। ये आपने अपने परीक्षा भवन में खास तौर पर ध्यान रखना है, यानी जब आप अपने परीक्षा में बैठे हुए हैं।
अगली बात आप ध्यान रखेंगे कि पत्र को एक पृष्ठ में ही लिखने का प्रयास करना चाहिए ताकि तारतम्यता या फिर लयबद्धता बनी रहे। अब यहाँ पर आपने एक और बात ध्यान रखनी है कि जब आप ऑफिशियल लेटर लिख रहे हैं तो आपने जो है प्रयास करना है कि आप उस लेटर को एक पेज में ही कंप्लीट कर लें, क्योंकि दूसरे पेज पर लिखने से जो है जो लयबद्धता होती है वो खत्म हो जाती है, यानी दूसरे का जो ध्यान है वो वहां पर बढ़ सकता है। अगली बात आप ध्यान रखेंगे कि प्रधानाचार्य को पत्र लिखते समय वो दिनांक लिखना चाहिए। अब जब आप प्रधानाचार्य को पत्र लिख रहे हैं तो उसमें जो प्रेषक है उसके स्थान पर आपको अपना नाम लिखना है, कक्षा लिखनी है, दिनांक लिखनी है, क्योंकि प्रधानाचार्य को जब आप पत्र लिखते हैं तो प्रधानाचार्य को पता होना चाहिए कि कौन उन्हें पत्र लिख रहा है, उसका नाम क्या है, वो कौन सी कक्षा में पढ़ता है और किस दिनांक को जो है वो पत्र लिख रहा है। तो ये सारी बातें जो है आपने ध्यान रखनी है जब आप एक ऑफिशियल लेटर लिखते हैं। अब हम बात करेंगे ऑफिशियल लेटर को लिखते हुए जो है आपको किस किस Format को फॉलो करना है, यानी जो औपचारिक पत्र है उसका प्रारूप कैसा होना चाहिए। सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो औपचारिक पत्र है यानी जो ऑफिशियल लेटर है उसका जो Format है वो निम्नलिखित सात अंगों में विभाजित किया जाता है, यानी उसके सात भाग होते हैं। अगर आपने इन सात भागों को अच्छे से अपने माइंड में सेट कर दिया तो आप कभी भी जो है ऑफिशियल लेटर लिखते हुए कोई भी गलती नहीं करेंगे। तो ये सात भाग कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है सेवा में लिखकर, सेवा में लिखकर पत्र प्रापक का पदनाम तथा पता लिखकर पत्र की शुरुआत करें। अब सबसे पहला जो पॉइंट है वो है सेवा में। सबसे पहले आप सेवा में लिखेंगे, उसके बाद जो है आप जो पत्र प्रापक है यानी आप जिसके लिए पत्र लिख रहे हैं उसका पदनाम लिखेंगे और उसका पता लिखकर जो है पत्र की शुरुआत करेंगे, यानी पहला जो पहरा है वो आपका ये होगा। उसके बाद जो दूसरा पॉइंट है वो है विषय, यानी जिसके बारे में पत्र लिखा जा रहा है उसे केवल एक ही वाक्य में शब्द संकेतों में लिखें। अब ये नहीं है कि जो विषय है वो आपने पूरे वाक्य में लिख लेना है, आपने वहां पर केवल संकेत देना है कि आप किस चीज के बारे में पत्र लिख रहे हैं। यानी जैसे आप बीमारी के कारण पत्र लिख रहे हैं तो आप वहां पर ये नहीं लिखेंगे कि मैं बीमार हूं जिसके कारण मैं आपको पत्र लिख रहा हूं, आप वहां पर संकेत में लिखेंगे यानी बीमारी हेतु प्रार्थना पत्र। इस तरह से जो है आप अपने विषय को उजागर करेंगे। अगला जो पॉइंट है वो है अगला जो पॉइंट है वो है संबोधन। सेवा में आपने लिख लिया, उसके बाद विषय आपने लिख लिया, फिर आप संबोधन देंगे कि जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसके बारे में। जैसे आप अगर किसी मेल को लिख रहे हैं तो आप महोदय लिख सकते हैं, माननीय लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी फीमेल को लिख रहे हैं तो आप महोदया लिखकर जो है उन्हें संबोधित कर सकते हैं। ये जो है शिष्टाचारपूर्ण शब्द होते हैं जिनका प्रयोग आप संबोधन में कर सकते हैं।
अगला पॉइंट है आपका विषय वस्तु। अब विषय वस्तु जो है वो दो अनुच्छेदों में लिखनी चाहिए, यानी जो आप एक्सप्लेन कर रहे हैं अपने जो आपने विषय लिखा है, जैसे आपने बीमारी हेतु प्रार्थना पत्र लिखा है तो उसे जो है जब आप एक्सप्लेन करेंगे तो वो आता है विषय वस्तु में, और वो जो है आपको दो अनुच्छेदों में लिखने, यानी दो पैराग्राफ आपने बना लेने हैं। तो जो पहला पैराग्राफ होगा उसमें आप क्या लिखेंगे, सविनय निवेदन यह है कि, इस वाक्य से जो है आप अपना जो पहला अनुच्छेद है, जो पहला पैराग्राफ है वो शुरू करेंगे, यानी अपनी बात लिखने से पहले आप ये वाक्य जरूर लिखेंगे, फिर जो है उसमें बात करेंगे। अब जो दूसरा अनुच्छेद होगा, जो दूसरा पैराग्राफ होगा, उसमें आप सबसे पहला जो वाक्य है वो लिखेंगे, आपसे विनम्र निवेदन है कि। यह लिखकर जो है आप उनसे क्या उम्मीद रखते हैं ये आप उसमें लिखेंगे। यानी जैसे आप बीमारी के लिए प्रार्थना पत्र लिख रहे हैं तो जो पहला पैराग्राफ है उसमें आप सब कुछ लिख लेंगे कि सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय में इस कक्षा में पढ़ता हूँ, मेरा रोल नंबर ये है और मैं जो है बीमार पड़ गया हूँ जिसके कारण मैं विद्यालय नहीं आ सकता हूँ, यानी ये सब आप यहाँ पर लिख लेंगे। और दूसरे पैराग्राफ में जैसे आप लिख रहे हैं कि आपसे विनम्र निवेदन है, उसके बाद आप उनसे क्या उम्मीद कर रहे हैं कि वो आपको छुट्टी देंगे, तो आप यहाँ पर लिखेंगे कि आपसे विनम्र निवेदन यह है कि आप मेरी समस्याओं को समझते हुए मुझे दो दिन का अवकाश प्रदान करने की कृपा करेंगे। इस तरह से जो है आप दो पैराग्राफ में अपनी विषय वस्तु को एक्सप्लेन करेंगे। अगला जो भाग है वो है हस्ताक्षर या नाम, यानी धन्यवाद या कष्ट के लिए क्षमा जैसे शब्दों का प्रयोग करना चाहिए और अंत में भवदीय, भवदीया, प्रार्थी लिखकर जो है अपने हस्ताक्षर करने चाहिए या उसके नीचे अपना नाम अक्षर करने चाहिए या उसके नीचे अपना नाम लिखना चाहिए। जैसे जब आपने लिख लिया कि आपसे विनम्र निवेदन है कि आप मुझे दो दिन का अवकाश प्रदान करें, आपकी महान कृपा होगी, उसके बाद जो है आप धन्यवाद या कष्ट के लिए क्षमा जैसे शब्दों का प्रयोग करेंगे, यानी उसके बाद आप धन्यवाद लिखेंगे या कष्ट के लिए क्षमा लिखेंगे। उसके बाद आप जो है अपना नाम लिखने से पहले भवदीय या भवदीया, आप अगर मेल है तो आप भवदीय लिखेंगे, अगर आप फीमेल हैं तो आप भवदीया लिखेंगे। उसके बाद जो है आप अपना नाम लिखेंगे, अपना जो रोल नंबर है, जो कक्षा है वो लिखेंगे। अब उसके बाद जो है जो अगला पॉइंट है वो है प्रेषक का पता, यानी शहर का मोहल्ला, इलाका, शहर, पिन कोड आदि, यानी अपना नाम और हस्ताक्षर करने के बाद जो है अपना पता आप लिखेंगे। और लास्ट का जो पॉइंट है वो है दिनांक। दिनांक लिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जिसे आप पत्र लिख रहे हैं उसे ज्ञात होना चाहिए कि आपने जो पत्र है वो किस दिनांक को लिखा है और उस तक किस दिनांक को पहुंच रहे हैं। ये आपने अपने पत्र को लिखते हुए बहुत ही ध्यान में रखनी है। तो जो ऑफिशियल लेटर के जो Format होते हैं वो मैक्सिमम इसी तरह से लिखा जाता है, यानी ये सात पॉइंट जो है आपके ऑफिशियल लेटर में इंपॉर्टेंट होते हैं। आगे हम डिस्कस करेंगे कि आपको जो तीन भाग बताए गए हैं ऑफिशियल लेटर के, उनके जो Format है वो किस तरह से आप रखेंगे। उससे पहले जो है हम एक और महत्वपूर्ण बात पर डिस्कस कर लेते हैं, वो है औपचारिक पत्र की प्रशस्ति।
यानी प्रारंभ में लिखे जाने वाले आदरपूर्ण शब्द और अभिवादन या समाप्ति में किन शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि ये जो शब्द हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, वो आपके जो ऑफिशियल लेटर हैं उनको बहुत ही प्रभावशाली बनाते हैं। तो जो प्रशस्ति है यानी जो प्रारंभ में लिखे जाने वाले आदरपूर्ण शब्द होते हैं वो आप कौन-कौन से शब्द प्रयोग कर सकते हैं? आप श्रीमान, श्रीयुक्त, मान्यवर या महोदय, इस तरह से जो है आप शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं, यानी जो प्रारंभ में संबोधन के लिए जो शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं, यानी जो प्रारंभ में संबोधन के लिए जो है शब्द प्रयोग करते हैं, आप इन शब्दों का चयन कर सकते हैं। दूसरा है अभिवादन। जो औपचारिक पत्र होते हैं उसमें अभिवादन नहीं लिखा जाता है, जो अभिवादन है वो अनौपचारिक पत्र में लिखा जाता है, जैसे सादर प्रणाम इत्यादि, ये शब्द जो है अनौपचारिक शब्द में प्रयोग किए जाते हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट है समाप्ति और प्रारंभ। प्रारंभ में हमने बता दिया क्या क्या प्रयोग करना है और समाप्ति में आप क्या प्रयोग करेंगे। समाप्ति जब आप करते हैं तो आप वहां पर आपका आज्ञाकारी शिष्य या आज्ञाकारिणी शिष्या, भवदीय या भवदीया, निवेदक या निवेदिका, शुभचिंतक, प्रार्थी आदि, ये जो शब्द हैं वो आप प्रयोग कर सकते हैं। इन शब्दों को आप अपने माइंड में सेट कर लीजिए कि प्रारंभ में आप कौन-कौन से शब्द का प्रयोग कर सकते हैं और अंत में आप किन-किन शब्दों से जो है अपने पत्र का अपने पत्र का अंत कर सकते हैं। यानी जब आप अपना नाम लिख रहे हैं उससे पहले आप किन-किन शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। ये शब्द बहुत ही मायने रखते हैं, इसलिए आप इन शब्दों को औपचारिक पत्रों के उदाहरणों की, यानी उदाहरणों से अब हम ऑफिशियल लेटर्स को जानेंगे और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे कि आप जब ऑफिशियल लेटर लिखें, औपचारिक पत्र लिखें, तो आप किस तरह से जो है उन्हें प्रेजेंट करेंगे। में सबसे पहले हम प्रधानाचार्य को लिखे गए जो प्रार्थना पत्र है उसके Format के बारे में जान लेते हैं कि जो प्रधानाचार्य को आप प्रार्थना पत्र लिखते हैं उसका Format आप किस तरह से रखेंगे। सबसे पहले सेवा में प्रधानाचार्य, उसके बाद आप अपने विद्यालय का नाम और पता लिखेंगे, फिर विषय लिखेंगे कि किस कारण से जो है आप कौन सा पत्र लिख रहे हैं, उसके बाद महोदय जी, और उसके बाद पहला और दूसरा अनुच्छेद लिखेंगे, यानी पैराग्राफ जो आपको कहा है कि किस तरह से आप बांटेंगे वो आप उसके बाद लिखेंगे, और अंत में जो है आपका आज्ञाकारी या आज्ञाकारिणी शिष्य या शिष्या, और उसके बाद अपना नाम, कक्षा और दिनांक, ये सारी चीजें आप यहाँ पर इंक्लूड करेंगे। यानी इस तरह से जो है आप अपने Format को रखेंगे जब आप प्रधानाचार्य को कोई प्रार्थना पत्र लिख रहे हैं। तो अब हम एक उदाहरण ले लेते हैं। उदाहरण हम लेंगे दीदी या बहन की शादी पर अवकाश के लिए आवेदन पत्र या प्रार्थना पत्र। यानी आपको अपनी बहन की शादी में जाना है और उसके लिए आपको अवकाश में जाना है और उसके लिए आपको अवकाश चाहिए, तो उसके लिए आप किस तरह से प्रार्थना पत्र लिखेंगे।
सबसे पहले आप सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, डीएवी स्कूल, रामनगर, दिल्ली, इस तरह से जो है आप अपने प्रार्थना पत्र की शुरुआत करेंगे। फिर विषय लिखेंगे, बहन की शादी के लिए अवकाश प्रदान हेतु प्रार्थना पत्र। तो यहाँ पर हमने संकेत दिया है कि हम किस विषय में जो है प्रधानाचार्य को पत्र लिख रहे हैं। फिर हम संबोधन देंगे महोदय। फिर हम जो है अपनी बात को लिखेंगे। पहला जो पैराग्राफ है वो आप इस तरह से लिखेंगे, सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके विद्यालय के कक्षा दसवीं का विद्यार्थी हूँ। मेरे घर में मेरी बहन की शादी है जिसकी दिनांक दस नौ दो हज़ार अठारह और ग्यारह नौ दो हज़ार अठारह, यानी आप यहाँ पर दिनांक अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, निश्चित हुई है। मैं अपने पिता का इकलौता पुत्र हूँ, अतः शादी में बहुत से कार्यों में मेरा होना अति आवश्यक है। इसी कारण मुझे आठ नौ दो हज़ार अठारह से बारह नौ दो हज़ार तक का अवकाश चाहिए। यहाँ पर आप दिनांक अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं कि जब भी आपकी बहन की शादी है आप यहाँ पर दिनांक डालेंगे और आपको जितने दिनों की छुट्टी चाहिए वो आप यहाँ पर लास्ट में कारण देते हुए जो है अपनी छुट्टी के लिए तारीख डाल देंगे। अगला जो पहरा आप लिखेंगे वो आप इस तरह से लिखेंगे, अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि आप मुझे अवकाश प्रदान करने की कृपा करें, इसके लिए मैं आपका आभारी रहूंगा। और उसके बाद आप धन्यवाद लिखेंगे। फिर आप जो है आपका आज्ञाकारी शिष्य, नाम स्वाधीन शर्मा, कक्षा दसवीं, रोल नंबर चौंतीस, दिनांक सात नौ दो हजार अठारह। इस तरह से जो है आप अपने जो प्रार्थना पत्र है उसका प्रारूप रखेंगे और इस तरह से जो है आप अपने प्रार्थना पत्र को लिखेंगे। अगली हम बात करेंगे कार्यालयी पत्र का प्रारूप, यानी जब आप ऑफिस के लिए कोई पत्र लिख रहे हैं तो उसका प्रारूप आप किस तरह से रखेंगे। सेवा में प्रबंधक या होगा अध्यक्ष के लिए लिखने के लिए कहा गया होगा तो अध्यक्ष लिखेंगे, प्रबंधक के लिए लिखने के लिए कहा गया होगा तो प्रबंधक लिखेंगे। उसके बाद कार्यालय का नाम और पता, फिर दिनांक, फिर उसके बाद विषय, विषय में पत्र लिखने का जो कारण है वो आप मेंशन करेंगे। उसके बाद महोदय, फिर पहला और दूसरा अनुच्छेद लिखेंगे, फिर समाप्ति में जो है धन्यवाद या आभार व्यक्त करेंगे, फिर भवदीय या भवदीया, नाम, पता, फोन नंबर आदि यहाँ पर डाल देंगे। अब यहाँ पर आप जो है गौर करिए कि जो दिनांक है वो प्रार्थना पत्र में सबसे एंड में थी, लेकिन यहाँ पर जो कार्यालय पत्र का प्रारूप है उसमें जो दिनांक है वो कार्यालय के जब पता है, जो नाम है उसके बाद लिखा गया है और लास्ट में जो है नाम, पता, उसके बाद जो है फोन नंबर भी मेंशन किया गया है। तो इस तरह से जो है प्रारूप में, Format में थोड़े-थोड़े बदलाव होते हैं जो आपने ध्यान में रखने हैं। तो आप तो अब जो है एक उदाहरण से हम देख लेते हैं। यहाँ पर हम उदाहरण ले रहे हैं, बस में यात्रा करते हुए आपका एक बैग छूट में यात्रा करते हुए आपका एक बैग छूट गया था जिसमें जरूरी कागज और रुपए थे। उसे बस कंडक्टर ने आपके घर आकर लौटा दिया। उसकी प्रशंसा करते हुए परिवहन निगम के अध्यक्ष को पत्र लिखिए।
यहाँ पर प्रश्न में ही देखिए आपको परिवहन निगम के अध्यक्ष को पत्र लिखना है, यानी अध्यक्ष के लिए आप यहाँ पर पत्र लिखेंगे। तो आप किस तरह से शुरू करेंगे? सबसे पहले सेवा में, उसके बाद अध्यक्ष। अध्यक्ष को आप पत्र लिख रहे हैं तो आप यहाँ पर अध्यक्ष मेंशन करेंगे। कौन से अध्यक्ष को लिख रहे हैं उसके बाद आप नीचे मेंशन करेंगे हिमाचल राज्य परिवहन निगम शिमला। फिर आप दिनांक लिखेंगे कि आप कौन सी दिनांक को लिख रहे हैं, जैसे 25 अप्रैल 2019 आप जब भी लिख रहे हो आप वहां पर दिनांक मेंशन करेंगे। विषय, बस में छूटे बैग का वापस मिलना, आपने विषय भी यहाँ पर मेंशन कर दिया संकेत में। फिर आप लिखेंगे महोदय। उसके बाद आप जो पैराग्राफ है वो आप दो पैराग्राफ में डिवाइड करेंगे। आपने यहाँ पर लिखा, यहाँ पर लिखा कल दिनांक 24 अप्रैल 2019 को मैंने चंडीगढ़ में कार्य समाप्ति पर शिमला के लिए चंडीगढ़ बस स्टैंड से वातानुकूलित यानी जो एयर कंडीशनिंग बस होती है वो पकड़ी थी। सफर पूर्ण हो जाने के बाद मैं बस से उतरकर शिमला चला गया। मेरी खुशी की उस समय कोई सीमा ना रही जब तीन घंटे के बाद बस के कंडक्टर श्री रामकृष्ण शर्मा मेरे घर का पता पूछते हुए मेरे बैग के साथ मेरे घर पहुंच गए। तब तक मुझे यह ज्ञात ही नहीं था कि मैं अपना जरूरी बैग बस में ही भूल आया था। आगे आप लिखेंगे, इस बैग में मेरे बहुत ज़रूरी कागज़, कुछ रुपए और भारत सरकार द्वारा जारी आधार कार्ड था। उसी पर लिखे पते के कारण कंडक्टर श्री रामकृष्ण शर्मा मेरे घर का पता ढूंढने में सफल हुए थे। मुझे कंडक्टर का यह व्यवहार बहुत ही सराहनीय तथा प्रशंसनीय लगा। उनकी ईमानदारी से प्रभावित होकर मैं उन्हें कुछ इनाम देना दिया कि यह तो मेरा कर्तव्य था। मैं चाहता हूं कि इस तरह के ईमानदार कर्मचारियों को पुरस्कृत किया जाना चाहिए जिससे दूसरे कर्मचारी भी ईमानदारी का पाठ सीख सकें। मैं कंडक्टर श्री रामकृष्ण शर्मा का फिर से आभार व्यक्त करता हूं। धन्यवाद। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये थोड़ा बड़ा हो गया है ऑफिशियल लेटर जो है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था क्योंकि इसमें जो है, जो आप अपनी कंडीशन बता रहे हैं कि आपने कहाँ से बस पकड़ी थी, आप कहाँ पर उतरे थे, आपका सामान क्या छूट गया था, उसमें कौन-कौन सी चीज़ें थी और वो किसने वापस लौटाई है आपको, किस तरह से उन, उन्होंने वापस लौटाई है, ये सारी चीज़ें मेंशन करने में थोड़ा सा लेटर लंबा हो सकता है, लेकिन हमने यहाँ पर जितना हम कर सकते थे कम शब्दों का प्रयोग करने की कोशिश की है। इसी तरह से आप भी कोशिश करें। और अंत में देखिए, यहाँ पर हमने आभार भी व्यक्त किया है उनका, कंडक्टर का। ये भी जो है हमने अध्यक्ष महोदय से कहा है कि उन्होंने हमसे तो कोई इनाम नहीं लिया, लेकिन हम चाहते हैं, हम चाहते हैं कि वो जो है उन कर्मचारी को पुरस्कृत करें जिससे जो है उनका हौसला और भी बढ़े और ईमानदारी की जो सीख है वो जो है दूसरों को भी प्राप्त हो। इस तरह से जो है आप अपने लेटर में मेंशन करेंगे। लास्ट में जो है अपना नाम लिखने से पहले भवदीय जरूर लिखें और उसके बाद जो है अपना पता लिखें और जो फोन नंबर है लास्ट में वो आप पर डिपेंड करता है कि आप लिखना चाहते हैं या नहीं लिखना चाहते हैं, वो जो है आप पर पूरी तरह से डिपेंड करता है, यानी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी नहीं है।
अगली हम बात करेंगे, अगर आप परीक्षा भवन में से जो है पत्र लिख रहे हैं तो उस पत्र का प्रारूप आप किस तरह से रखेंगे। यानी ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जब आप परीक्षा में बैठते हैं तो मैक्सिमम जो है पूरा पता लिख लेते हैं, पूरा नाम लिख लेते हैं, लेकिन परीक्षा भवन में जब आप पत्र लिख रहे हैं तो वहाँ पर जो है Format थोड़ा सा चेंज हो जाता है। यहाँ पर देखिए, जो परीक्षा से आप पत्र लिखते हैं उसके Format में सबसे पहले परीक्षा भवन अ ब स दिनांक लिखते हैं, यानी सेवा में जहाँ जैसे आप पत्र शुरू करते करते हैं उससे पहले आपको ये चीज़ें मेंशन करनी है। यानी आपको परीक्षा भवन लिखना है, उसके बाद जहाँ से आप पत्र लिख रहे हैं परीक्षा भवन से उसका नाम आप लिख सकते हैं, लेकिन अगर नहीं लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अ ब स लिख सकते हैं, ये आप पर पूरी तरह से निर्भर करता है। उसके बाद आप दिनांक लिखेंगे, फिर जो है अपना पत्र शुरू करेंगे। जैसे सेवा में प्रबंधक या अध्यक्ष महोदय जैसे प्रश्न अनुसार आपको कहा गया होगा, कार्यालय का नाम पता, अगर आपको प्रार्थना पत्र लिख दिया गया है तो वो भी आप जो है इसी के बाद शुरू करेंगे। यानी पहले आपने परीक्षा भवन अ ब स और दिनांक ये मेंशन जरूर करना है। और जो बाकी जो आपका लेटर होगा उसका जो Format है वो पूरी तरह से सेम रहेगा जो भी आपसे पूछा गया होगा। प्रार्थना पत्र पूछा गया होगा तो आप प्रार्थना पत्र का Format रखेंगे, कार्यालय पत्र पूछा गया होगा तो आप कार्यालय पत्र का Format रखेंगे, और अगर व्यावसायिक पत्र पूछा गया होगा तो आप उसका Format रखेंगे। लेकिन पहले परीक्षा भवन अ ब स और दिनांक ये चीजें मेंशन जरूर करेंगे अगर आप परीक्षा भवन से पत्र लिख रहे हैं। एक उदाहरण के जरिए जो है हम परीक्षा भवन में आप किस तरह से पत्र लिखेंगे ये भी जान लेते हैं, और साथ में जो है जो आपके व्यावसायिक पत्र होते हैं उसका जो Format है वो भी इसमें ही देख लेंगे। तो सबसे पहले हम उदाहरण देख लेते हैं कि नेशनल बुक ट्रस्ट के प्रबंधक को पत्र लिखकर हिंदी के प्रकाशित नवीनतम बाल साहित्य की पुस्तकें भेजने हेतु अनुरोध कीजिए। यहाँ पर एक व्यावसायिक पत्र आपको लिखने के लिए कहा गया है परीक्षा भवन से कि आपको जो है जो नेशनल बुक ट्रस्ट है उसके प्रबंधक को पत्र लिखना है, और किस लिए लिखना है, आपको जो हिंदी के जो प्रकाशित नवीनतम बाल साहित्य है उसकी पुस्तकें चाहिए और आपको उनसे अनुरोध करना है, उनसे प्रार्थना करनी है कि वो जो वो पुस्तकें हैं वो आपको भेज दें। तो आप किस तरह से इसका Format रखेंगे, सबसे पहले तो आप परीक्षा में जो है ये पत्र लिख रहे हैं तो आप कैसे लिखेंगे, परीक्षा भवन अ ब स या परीक्षा भवन का नाम, दिनांक, उसके बाद जो है आप शुरू करेंगे। शुरू करेंगे सेवा में प्रबंधक नेशनल बुक ट्रस्ट, मुख्य डाकघर नई दिल्ली। तो ये देखिए, ये जो है हमने प्रश्न पत्र से ही उठाया है, यानी प्रश्न पत्र में ही आपको कहा गया था कि नेशनल बुक ट्रस्ट के प्रबंधक को पत्र लिखना है, तो हमने सेवा में प्रबंधक नेशनल बुक ट्रस्ट लिख लिया है। और मुख्य डाकघर से हम जो है ये पत्र भेज रहे हैं नई दिल्ली से, तो वहां से हमने लिखा है। तो विषय आप उसके बाद लिखेंगे कि पुस्तक मंगवाने हेतु प्रार्थना पत्र। हमने जो है शब्द संकेत दे दिए हैं कि हमने किस बारे में जो है हम ये पत्र लिख रहे हैं, हमने पुस्तक मंगवानी है उसके लिए हम प्रार्थना कर रहे हैं, तो हमने पुस्तक मंगवाने हेतु प्रार्थना पत्र लिखा है। आगे हम महोदय करके लिखेंगे और आगे जो है हम किस तरह से अनुरोध करेंगे।
हमने छोटे बच्चों के लिए एक सार्वजनिक पुस्तकालय की शुरुआत की है, जिसमें छोटी छोटी कहानियों का संग्रह, नेताओं की जीवनी, रामायण व महाभारत संबंधित पुस्तकों का संकलन होगा। मुझे निम्नलिखित दस पुस्तकें शीघ्र भिजवा दें। इस ऑर्डर की पुस्तकों की कीमत की राशि दो हजार रुपये का बीस अप्रैल 2019 इस पत्र के साथ भेज रहा हूँ। पुस्तकें भेजते हुए पहले यह सुनिश्चित कर लीजिएगा कि पुस्तकें अंदर से या बाहर से कटी फटी ना हो और सभी पुस्तकों पर कवर लगा हुआ हो। तो यहाँ पर देखिए, जब आप पुस्तकें मंगवा रहे हैं तो यहाँ पर जो है हमने जो ऑर्डर करने की जो कीमत है वो भी हमने बैंक ड्राफ्ट के ज़रिए जो है पैसे भेज दिए हैं पुस्तक के साथ। और ये हमने ये भी अनुरोध किया है कि जो पुस्तकें हैं वो वो ही जो है वहाँ से देख कर भेजें, क्योंकि हम वहाँ पर पुस्तकें लेने नहीं जा रहे हैं, हमें नहीं पता कि वो किस तरह की पुस्तकें भेजेंगे। तो हमने उनसे अनुरोध किया है जो पुस्तकें हैं वो अंदर बाहर से कटी फटी हुई ना हो। आपसे हाथ जोड़कर अनुरोध है कि सारी पुस्तकें बच्चों के सार्वजनिक पुस्तकालय के लिए है, अतः हमारे द्वारा मांगी गई सभी पुस्तकें पत्र पत्रिकाओं पर जितनी हो सके उतनी छूट दें। आपसे विनम्र निवेदन है कि जितनी शीघ्र हो सके निम्न पुस्तकों की पांच पांच प्रतियां भिजवा दें। अब यहाँ पर देखिए, जो पहला जो पहला पैराग्राफ था उसमें जो है कहा गया था कि जो पुस्तकें हैं वो मंगवानी है हमें, किस चीज़ के लिए मंगवानी है वो भी बताया गया था, पैसे भिजवाए गए हैं वो भी बताया गया था और अंदर से कटी फटी ना हो उसके लिए प्रार्थना की गई थी। लेकिन जो दूसरा पैराग्राफ है उसमें देखिए और ज़्यादा अनुरोध किया गया है, प्रार्थना की गई है कि कृपया करके जो है आप पुस्तकों पर छूट भी दीजिए, क्योंकि जो पुस्तकें हैं वो काय के लिए है, सार्वजनिक पुस्तकालय के लिए है। और जो पुस्तकें हैं वो कौन कौन सी मंगवानी है, कितनी मंगवानी है, ये भी यहाँ पर विनम्र निवेदन किया गया है कि प्रत्येक पुस्तक की जो है पांच पांच प्रतियां भिजवानी है, यानी पांच पांच जो किताबें हैं वो भिजवानी है प्रत्येक पुस्तक की। तो पुस्तकों के नाम लिखे गए हैं नीचे, मंदाकिनी, अमन प्रेम व आज़ादी, चंपक, चंद्रकांता, नंदन, पंचतंत्र की कहानियां, बच्चों की जातक कहानियां, जंगल बुक, सिंहासन बत्तीसी, हितोपदेश। धन्यवाद। अब यहाँ पर देखिए दस जो है वो किताबें मेंशन की गई है और कहा गया है कि दस जो है वो किताबें मेंशन की गई है और कहा गया है कि पांच पांच प्रतियां जो है प्रत्येक किताब की भिजवानी है। अंत में देखिए क्या क्या लिखना है इसमें। अब आपने देखिए जो पहले मेंशन किया था कि आपने पैसे तो भिजवा दिए हैं लेकिन आपको पुस्तकें मंगवानी है, लेकिन मंगवानी कहाँ पर है उसका पता भी होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए धन्यवाद के बाद जो है सचिव सार्वजनिक पुस्तकालय ये लिख लिया गया है कि जो मंगवाने वाला है वो सार्वजनिक पुस्तकालय का सचिव है। उसके बाद मनी ऑर्डर भेजने का पता वो आपने यहाँ मेंशन करना है ताकि जो पुस्तकें हैं वो आपके पते पर पहुंच सकें। ये मनी ऑर्डर भेजने का पता बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
और उसके बाद अपना नाम यानी प्रकाश चौधरी, कहाँ से लिख रहे हैं, नई दिल्ली से। इस तरह से जो है आप अपने जो व्यावसायिक पत्र हैं उनका प्रारूप रखेंगे और आप इन बातों का यहाँ पर ज़रूर जो है ध्यान रखेंगे कि आपको कौन-कौन सी बातें पत्र में ध्यान में रखनी है। प्रार्थना पत्र में अलग ध्यान रखनी है, कार्यालय पत्र में अलग बातें ध्यान रखनी है और व्यावसायिक पत्र में जो है आपने अलग बातें ध्यान में रखनी है। तो आपको जो उदाहरण दिए गए हैं, आशा करते हैं कि उन उदाहरणों से आपको सहायता मिली होगी कि आपको कौन-कौन से पत्रों में किन-किन बातों का ध्यान रखना है, कौन-कौन से जो आपके Format है वो आपने फॉलो करने हैं। इसी तरह से हिंदी ग्रामर में और भी वीडियोस और भी महत्वपूर्ण जो विषय हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल SuccessCDs Education को यूट्यूब, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं और अपनी परीक्षाओं की तैयारी आसानी से सरल तरीके से कर सकते हैं।